जय Hind, welcome to today exam classes. दोस्तों दोस्तों इस VDO में हम राजस्थान जीके से संबंधित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो आपके Reet, VDO, lab assistant, police, forest guard के एग्जाम 2022 में बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चनों को लेके आए हैं, जो आपके राजस्थान जीके के नए सिलेबस पर आधारित हैं। अगर आप भी इन कॉम्पिटिशन लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर के VDO तक अंत में बने रहेगा दोस्तों। तो चलेगा आज के आपके सामने राजस्थान जीके के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। चलेगा आपके सामने पहला क्वेश्चन, भाटी राजवंश का मूल पुरुष या आदि पुरुष कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट। भाटी राजवंश का मूल पुरुष या आदि पुरुष है वो भट्टी या भाटी था। कौन था? भाटी राजवंश का। इसकी ट्रिक है, फाटी है से नाम आ रहा है तो भाटी या फाटी इसका मूल पुरुष हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जम्मू कश्मीर का सदर ए रियासत पदनाम कब बदलकर राज्यपाल कर दिया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट। जम्मू कश्मीर का सदर ए रियासत पद नाम 1965 ईस्वी में बदलकर राज्यपाल कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सीधी कार्यवाही दिवस किस पार्टी से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसके सीधी कार्यवाही दिवस है वो मुस्लिम लीग की पार्टी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, खेलों का मैदान किस स्थल को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका खेलों का मैदान है वो धोलावीरा के स्थल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, 20 खंभों वाला सभा भवन किस स्थल से प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका 20 खंभों वाला सभा भवन है वो मोहनजोदड़ो स्थल से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, चार वर्णों का उल्लेख किस वेद में किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इन वेदों इन वर्णों का उल्लेख है वो ऋग्वेद के अंतर्गत किया गया है। तो इसका ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा? Option number A is correct. अगला क्वेश्चन आपके सामने, सम्राट अशोक का एकमात्र उत्कीर्ण शिलारूप चित्र कहाँ पाया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सम्राट अशोक का एकमात्र उत्कीर्ण शिलारूप चित्र है वो कनगनहल्ली में पाया गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कांगण कांड किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान घटित हुआ है? तो इसका कौन सा राइट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट। कंगन कांड है वो बीकानेर प्रजामंडल के दौरान घटित हुआ है। इसका ऑप्शन नहीं लिखा है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कांगण कांड है वो बीकानेर प्रजामंडल आंदोलन के द्वारा घटित हुआ है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, उस नेता को पहचाने जो जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी is correct. उस नेता हैं जो प्रयागराज भंडारी हैं, जो पहचाने में जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं थे। कौन नहीं थे? प्रयागराज भंडारी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कौटिल्य किसका प्रधानमंत्री रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका कौटिल्य है वो चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री रहा है। कौटिल्य विष्णुगुप्त चाणक्य मौर्य वंश के संस्थापक और चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु या प्रधानमंत्री थे। कौन थे? कौटिल्य। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किस शासक ने अपने देवताओं का प्रिय कहलवाया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट। सम्राट अशोक शासक ने अपने देवताओं को अपने देवताओं को क्या कहला है? प्रिय कहलवाया है। किसने? सम्राट अशोक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा की गई है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला है वो एनी बेसेंट अध्यक्ष थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किसने नारा दिया एक धर्म एक जाति और एक भगवान मानवता के लिए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका श्री नारायण गुरु ने यह नारा दिया कि एक धर्म एक जाति और एक भगवान मानवता के लिए ही हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार कांग्रेस के इस अधिवेशन में गाया गया था। कौन से अधिवेशन में? कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसने दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट बी जी तिलक ने यह नारा दिया था। किसने? बाल गंगाधर जी तिलक ने। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा दिया था। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा D is correct. Next question, Lala Lajpat Rai किस नाम से जाने जाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका लाला लाजपत राय हैं वो शेर पंजाब के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका शांत पेटी है वो भूमध्य रेखा के दोनों ओर पाई जाती हैं।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत के दक्षिण में स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, भारत में दक्षिण में स्थित सबसे ऊंची चोटी है वो केरल राज्य में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारत की वास्तविक प्राचीनतम मोड़ द्वार मोड़ द्वार पर्वत श्रेणी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है, भारत की वास्तविक प्राचीनतम मोड़ दर है वो पर्वत श्रेणी है, वो कौन सी है? अरावली पर्वत श्रेणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कंचनजंगा नेशनल पार्क स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, कंचनजंगा नेशनल पार्क है वो सिक्किम में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है, भाखड़ा नांगल परियोजना है वो सतलज नदी पर निर्मित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कलपोंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, कलपोंग जल विद्युत परियोजना है वो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिरीबाम रोड किस राज्य की जीवन रेखा माने जाने वाली सड़क है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है, जिरीबाम रोड है वो मणिपुर राज्य की जीवन रेखा माने जाने वाली सड़क है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारत की पहली तेजस एक्सप्रेस की शुरुआत कब की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, भारत में पहली तेजस एक्सप्रेस की शुरुआत है वो 22 मई 2017 को की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान का वह जिला जिसमें औसत वर्षा सबसे अधिक होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, राजस्थान का वह जिला है जिसमें झालावाड़ है जो सबसे अधिक औसत वर्षा वाला जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, गंग नहर कौन सी नदी से निकाली गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, गंग नहर है वो सतलज नदी से निकाली गई है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मेजा बांध परियोजना किस नदी पर बनी हुई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है, मेजा बांध है परियोजना है वो कोठारी नदी पर बनी हुई है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सलेम सिंह की हवेली और नथमल की हवेली कहाँ स्थित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सलेम सिंह की हवेली और नथमल की हवेली है वो जैसलमेर में स्थित है। नथमल की हवेली जिसे जैसलमेर के प्रधानमंत्री नथमल ने बनवाया, जिसका निर्माण लालू और नाथा दो भाइयों ने करवाया था। कहाँ पे स्थित है? जैसलमेर में।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर किस जिले में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर है वो बांसवाड़ा जिले में स्थित है। त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर धूर्त आई माता के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? धूर्त आई माता के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस देश ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने में विफलता के कारण गैस की आपूर्ति रोक दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है रूस देश ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने में विफलता के कारण गैस की आपूर्ति को रोक दिया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन नैसकॉम ने किसको 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है कृष्णन रामानुजन को सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन नैसकॉम के लिए 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया गया है। किसको? कृष्णन रामानुजन को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कैबिनेट ने नक्सल क्षेत्रों में 2G mobile साइटों को 4G में अपग्रेड करने के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C is correct, दो हज़ार चार सौ छब्बीस दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। किसने दी है? कैबिनेट ने नक्सल क्षेत्रों में 2G mobile साइटों को 4G में अपग्रेड करने के लिए दो हज़ार चार सौ छब्बीस पॉइंट थ्री टू करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय डाक भुगतान बैंक आईपीपीबी के लिए कितने करोड़ रुपए के लिए अतिरिक्त वित्तीय समर्थन को मंजूरी दे दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट, 820 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। किसके लिए? भारतीय डाक भुगतान के लिए केंद्रीय मंडल ने दी है। किसके लिए? वित्तीय समर्थन मजदूरी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय महिला हॉकी टीम की किस पूर्व कप्तान का बेंगलुरु में इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी is correct, भारतीय महिला हॉकी टीम की एलवेरा बिट्रो कप्तान का बेंगलुरु में इक्यावन साल की उम्र में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यूक्रेन युद्ध के बीच निम्न में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है रूस देश हट गया है। यूक्रेन युद्ध के बीच निम्न में से रूस देश है जो संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण कब लगने जा रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण है वो 30 अप्रैल को लगने जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके जरूर बताना है दोस्तों, यून तत्संग भारत कब आया था? तो इसका कौन सा ऑप्शन राइट होगा? ए बी सी डी। तो इसका आंसर आप हमें कमेंट करें जरूर बताएगा दोस्तों, ताकि हमें पता चलेगा कि आप हमारी क्लास में कंटिन्यूटी बने रहते हो दोस्तों। और इसी के साथ मोस्ट इम्पोर्टेंट तथा नवीन सिलेबस पर आधारित जीके के क्वेश्चन पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहे। वंदे मातरम।